स्वागत है आपका अपने YouTube channel green line solution पर और आज हम लोग इसमें पढ़ेंगे ये रिजनिंग। देखिए मिसलेनियस प्रॉब्लम का ये क्लास टू आज हम लोग पढ़ेंगे। आप लोग को पता ही है, यह आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहता है मिसलेनियस वीडियोज। आप लोग बार बार बोलते रहते हैं सर मिसलेनियस वीडियोज बना के डालिए, अपलोड करिए। तो देखिए आज ये लाया हूँ इसका पार्ट टू। इसी तरह से चलते रहेगा, इसमें बहुत सारे मिसलेनियस वीडियोज डाला जाएगा जिससे आपका एग्ज़ाम में परेशानी नहीं होगी और आप कम समय में अच्छे से एग्ज़ाम को क्लियर कर लेंगे। जिसको कम समय मिलता है उसके लिए यह बहुत ही हेल्पफुल साबित होगा। देखिए यहाँ पर बोल रहा है दिए गए विकल्पों में से वह शब्द चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है। किसका प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता है? देखिए यहाँ पर तो देखेंगे, सबसे पहले यहाँ वर्ड दिया हुआ है, ये देखिए नुमी S matic M A T I C. देखिए इसके एम यू एस टी इसका प्रयोग है, एम यू एस टी इसका प्रयोग है, मतलब इसको प्रयोग करके बनाया जा सकता है, ठीक है। फिर ये सिंस देखिए S I N C, C यहाँ पर है, आई भी है, आई भी है, एन भी है, लेकिन यहाँ पर ई नहीं दिख रहा है, मतलब एक ये वर्ड हो गया। यहाँ पर देखिए ये दिख रहा है, इसमें एक ऐसा है जो इसमें नहीं दिख रहा है, matic M A T I C, M A T I C, इसमें देखिए दिख रहा है मैटिक, मतलब इससे ये बना है मेट एम ए टी, इससे भी ये बना है, ठीक है। कहने का मतलब है ये सिंस से नहीं बना हुआ, क्योंकि देखिए यहाँ पर ये जो ई है, ई यहाँ पर कहीं भी नहीं है इसमें, इसका मतलब ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ये बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न में बोल रहा है एक विशिष्ट कोड भाषा में ये फ्रंट को ये कोड में लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए लिखा जाता है तथा ये देखिए बॉर्न यहाँ पे लिखा हुआ है को इतना लिखा जाता है तथा इस कोड भाषा में यह मॉन्स को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो देखिए इस टाइप के प्रश्नों को सबसे पहले यहाँ पर लिख के समझते हैं। ये फ्रंट है, F R O N T, ये वर्ड है। इसके बाद यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, ये देखिए वर्ड बहुत लंबा लग रहा है, इतना को इतना लिखा हुआ है। अब अगर इसको यहाँ पर लिखा जाए सिक्स, ये वन एट, फिर है one five one four two zero. उसी प्रकार बोलता है यहाँ पे इसको लिखा गया है B O R N E, इसको लिखा गया है ट्वेंटी, ये वन है, यहाँ पर फाइव है, फिर वन है, फिर एट है, वन है, फोर है, फाइव है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले इसमें क्या किया गया है समझते हैं। एफ का कोडिंग कितना होता है, तो एफ का कोडिंग सिक्स होता है, ये इसका कोड दिया हुआ है। जिस तरह से आपको बताए थे कि ए बी सी डी होता है, सबका अपना अपना कोड होता है, ए का वन, बी का दो, सी का तीन, डी का फोर, जिस तरह से हम लोग काउंटिंग करते जाएंगे इसका कोड बनते जाता है। अब यहाँ पर देखिए आर, आर का अठारह होता है, इसका ट्रिक हमने बताया है वीडियो में, वहाँ जाकर के आप इसका ट्रिक सीख सकते हैं, उससे आप कभी नहीं भूलेंगे। फिर देखिए ओ का ये कितना होता है, पंद्रह होता है, एन का चौदह, टी का ये कितना बीस है, बी का कितना हो जाएगा ये दो, ये ओ का पंद्रह देखिए यहाँ पर भी पंद्रह है, आर का होता है अठारह, यहाँ पर भी देखिए अठारह है, एन का ये चौदह पता है, ई का पाँच पता है, मतलब सबका कोड दिया गया है। तो सिंपल हमको देखना है इसका क्या कोड हो जाएगा। तो एम का कितना होता है, एम का चौदह होता है, ओ का अठारह होता है, आर का देखिए यहाँ पर ओ का पंद्रह होता है, ओ का पंद्रह होता है, आर का आर का अठारह हो जाएगा, एन का चौदह हो जाएगा, और यहाँ पर एक आ रहा है एस, देखिए यहाँ पर एस का उन्नीस हो जाएगा। ये कौन मैच कर रहा है, चौदह पंद्रह अठारह चौदह उन्नीस। ये यहाँ पर देखिए एम का चौदह नहीं, ये एन का होता है, यहाँ पर तेरह हो जाएगा एम का कोड, तेरह पंद्रह अठारह चौदह उन्नीस, तेरह चौदह यहाँ है, मतलब ये होगा नहीं, और तेरह से शुरू होना है, ये भी तो नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, ये शुरू हो रहा है तेरह पंद्रह तेरह पंद्रह। ऑप्शन नंबर ये इज़ द राइट आंसर. मतलब सबका अपना अपना कोड लिखा हुआ है। एम का कोड कितना होगा तेरह, ओ का कितना होगा पंद्रह, आर का अठारह, ये एन का चौदह, एस का उन्नीस। तो आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न थ्री, बोला यदि ये एटीन यहाँ पे डेल्टा साइन है, ये फोर है बराबर ये ग्यारह, फिर यहाँ पर सोलह डेल्टा आठ बराबर ये ट्वेल्व दिया हुआ है, सिक्स डेल्टा बारह बराबर नाइन दिया हुआ है, तो अठारह डेल्टा चौदह का मान पूछ रहा है। तो देखिए इसमें सिंपल हम लोग क्या करेंगे, ये डेल्टा जो है कोई नियम यहाँ पर लगा रहा होगा जिसके कारण ये ग्यारह आ रहा है यहाँ पर, तो वही नियम को हम लोग को ज्ञात करना है। तो देखिए यहाँ पर क्या करते हैं, यदि अठारह में ये चार को जोड़ दिया जाए तो कितना हो जाएगा, अठारह चार बाईस, घटाने से तो और कम हो जाएगा, ये बाईस आ गया, बाईस का आधा देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, बाईस को जब दो से डिवाइड करेंगे तो कितना मिल जाएगा, ग्यारह मिल जाएगा। यहाँ पर देखते हैं वही सेटिंग हो रहा है क्या, तो सोलह प्लस आठ कर देंगे, सोलह प्लस आठ करेंगे तो कितना आ जाएगा चौबीस, चौबीस को दो से भागा देंगे कितना आ जाएगा बारह, तो देखिए यहाँ पर बारह आ रहा है। यहाँ भी वही किया होगा तो बारह छः अठारह, अठारह को दो से भागा देंगे नौ आ जाएगा। तो यहाँ सिंपल क्या हो जाएगा, चौदह और ये अठारह और चौदह को जोड़ देंगे और दो से भागा दे देंगे। पहले देखते हैं जोड़ के कितना आएगा, आठ चार बारह का दो बाकी एक, दो और एक तीन, बत्तीस को दो से भागा देंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर सोलह आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ये इज़ द राइट आंसर. तो इस टाइप के जब भी प्रश्न दिया जाए तो आप देखिएगा कि सिंबल अगर बीच में है तो वहीं पर कोई रूल लग रहा होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ये देखिए नेक्स्ट प्रश्न हम लोग के साथ है प्रॉब्लम फोर। उत्तर निम्नलिखित में से कौन सा पद दी गई सूची के क्रम के अनुसार है। देखिए तो कौन सी सूची क्रम के अनुसार है, सबसे पहले इसमें देखते हैं। यहाँ पर देखिए ये क्या हो रहा है इसमें सबसे पहले पता करना पड़ेगा। ये एनटीपीसी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रेलवे एनटीपीसी के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये रीजनिंग। इसी टाइप से उसमें ज़्यादातर इसी टाइप से प्रश्न पूछे जाता है। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, ये देख रहे हैं यहाँ P R R P Q R R, मतलब ये आर का जो स्थान है वो चेंजिंग हो रहा है। ये आर यहाँ पर है, यहाँ पर है, मतलब ये दूसरा वाला जो आर है यहाँ एक दो स्थान में था, यहाँ देखिए एक दो तीन स्थान में चला गया, यहाँ एक दो तीन चार स्थान में चला गया है, फिर यहाँ पाँच में होगा एक दो तीन चार पाँच में यहाँ चला गया है, अगर छः में होगा एक दो तीन चार पाँच छः में चला गया, अगर सात में होगा तो सात में किसमें है, एक दो तीन चार पाँच छः सात इसमें नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः सात इसमें नहीं है, एक दो तीन चार पाँच छः सात इसमें है, एक दो तीन चार पाँच छः सात इसमें नहीं है। मतलब ऑप्शन कौन हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बस आपको इसको देखना है और ध्यान लगाना है कि किसका स्थान चेंज हो रहा था, यहाँ किसका हो रहा था, आर का स्थान देख रहे हैं हम लोग डायरेक्ट यहाँ पर चेंज हो रहा है, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा उसी के अनुसार जो अगला पद आएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। किसी निश्चित कोड भाषा में प्लस ये गुना के को प्लस ये गुना है कोमा प्लस को प्रदर्शित करता है। गुना किसको प्रदर्शित करता है, प्लस को। यहाँ सबसे पहले लिख लेते हैं इस टाइप के प्रश्न में, गुना जो है वो किसके किसको प्रदर्शित करता है, प्लस को। फिर बोलता है भागा गुना को प्रदर्शित करता है, मतलब ये जो भागा है ये प्रदर्शित कर रहा है गुना को, ठीक है। फिर बोलता है माइनस भागा को प्रदर्शित करता है, मतलब माइनस के जगह क्या आ जाएगा, भागा आ जाएगा। फिर आगे देख लेते हैं इसको, प्लस माइनस को प्रदर्शित करता है, मतलब प्लस के जगह क्या लेना है, माइनस लेना है। अब ये साइन चेंज कर देना है और यहाँ पर बैठा के देखना है कि कौन सा आंसर होगा। तो ये देखिए पच्चीस हो गया और यहाँ भागा है, भागा के सामने क्या है, गुना, इसको गुना लिख दीजिए दो, माइनस है, माइनस का सामने क्या है, माइनस के सामने भागा, यहाँ भागा कर दीजिए। ये दस दस है, फिर प्लस के सामने क्या है, प्लस के सामने देखिए माइनस है, फिर क्या लिख दिए दस, फिर गुना है, गुना के सामने क्या देखिए तो प्लस है, फिर कितना है ये छः है। अब क्या करेंगे इसको बस सिंपल सॉल्व करना है बोडमस के रूल से, ये बोडमस के रूल से सॉल्व करना है। सबसे पहले ब्रैकेट ऑफ डिवाइडेड, डिवाइडेड का काम करेंगे। यहाँ पर देखिए ब्रैकेट वगैरह नहीं तो डिवाइड का काम करेंगे। पच्चीस इंटू टू, तो ये देखिए जो भागा में रहेगा यहाँ पर उसको क्या करेंगे, इंटू में चेंज कर देंगे सबसे पहले। तो इंटू में जब चेंज करेंगे तो ये भागा को जब इंटू में चेंज करेंगे तो इसके पहले वाला संख्या हो जाएगा, देखिए एक बट्टे में टेन, उसका उल्टा कर देंगे एक बट्टे टेन हो जाएगा। जिसके पहले वो भागा का संख्या रहेगा इसके पहले है तो ये संख्या को क्या करेंगे, उल्टा देंगे, एक बट्टे दस कर देंगे। एक बार फिर से जिसके पहले भागा का साइन रहे, देखिए इसके पहले है, ये संख्या के पहले है, तो क्या करेंगे यहाँ गुणम करेंगे तो इसका उल्टा लिखेंगे तो एक बटा दस लिख दिए। अगर बट्टा में रहता तो भी उसका उल्टा लिख देते हैं। ये माइनस फिर है, माइनस का जगह देखिए, माइनस की जगह क्या है, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या किए हैं, ये ये तो यहाँ पर लिख चुके हैं ना, ये लिख चुके हैं, ये माइनस हो गया टेन प्लस हो गया ये सिक्स। अब इसके दो पच्चे दस हो गया, पाँच पच्चे पच्चीस, पाँच माइनस दस प्लस छः, यहाँ पर कितना बचेगा देखिए, माइनस पाँच प्लस छः, छः में पाँच जाएगा प्लस वन बचेगा। ऑप्शन नंबर ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए ये प्लस वन बचेगा। क्या किए, ये पहले लिख चुके थे यहाँ, ठीक है, क्या पच्चीस लिखे हैं, पच्चीस भागा को गुना यहाँ देख के लिखे हैं, भागा को यहाँ पर गुना है, फिर भागा को क्या लिखेंगे, भागा को गुना, देखिए भागा को यहाँ गुना है, फिर है यहाँ पर माइनस था, माइनस को भागा लिखेंगे तो वही माइनस के जगह यहाँ पर, यहाँ जो माइनस था उसको भागा में लिखे थे, फिर प्लस है तो प्लस के जगह देखिए माइनस है तो वही माइनस लिखे थे, फिर गुना है, गुना के जगह प्लस है फिर प्लस लिखे थे, इस तरह से आंसर आ गया। तो कुछ नहीं, जो संख्या दिया हुआ रहेगा वो संख्या को ध्यान से देखना है और उसका साइन को देखना है कि किसके जगह में क्या होता है, इसको तुरंत यहाँ पे नोट कर लेना है। और अगर दिमाग में आप रख सकते हैं तो उससे और अच्छा है, लेकिन दिमाग में रखने से आदमी कन्फ्यूजन हो जाता है। तुरंत आपको जो मिलता है एग्जाम में, जो मिलता है टेस्ट पेपर, उसमें आप ऐसा लिख लीजिए, ये सिंबल करके आपका ये बहुत जल्द बनेगा और गलती होने के चांसेस भी नहीं रहेंगे। आते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। ये नेक्स्ट प्रश्न में है, नीचे दिए गए विकल्पों में से लुप्त पद ज्ञात करिए। देखिए लुप्त पद का मतलब होता है जो यहाँ पर नहीं है, देखिए क्वेश्चन मार्क है यहाँ पर, यस पद नहीं, उसको ज्ञात करना है। तो जब भी इस तरह के प्रश्न रहेगा तो थोड़ा सा ध्यान से देखना पड़ेगा, आपका प्रश्न बनेगा। देखिए 831 दिया हुआ है, यहाँ पर ये थ्री है, आठ सौ इकतीस, बयालीस, आठ सौ तिरपन या आठ सौ चौंसठ, आठ सौ पचहत्तर दिया हुआ है। तो देखिए इतना बड़ा तो संख्या दे नहीं सकता है डायरेक्ट, इतना बड़ा में तो नहीं बनेगा। सब देखिए एट एट सभी में है, मतलब एट कॉमन हो जाएगा इसमें, ये तो फिक्स होगा कि एट क्या होगा, कॉमन होगा। जो चीज़ मेरा हो रहा होगा ये बाद वाला संख्या में हो रहा होगा, इकतीस, बयालीस, तिरपन, चौंसठ, पचहत्तर, ठीक है, ये एट एट सब में है, मतलब ये कॉमन है। अब देखिए इकतीस से इकतालीस तिरपन बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, तो या तो हम लोग जोड़ या घटाव का काम करते हैं। तो देख रहे हैं इकतालीस से बयालीस जाने में कितना टाइम लग रहा है, ये इकतालीस से बयालीस टाइम का मतलब है यहाँ, मतलब कितना डिजिट आगे बढ़ रहा है। तो देखिए इकतीस में यदि कितना जोड़ दिया जाए जो बयालीस आ जाएगा, तो बयालीस में इकतीस को घटा दीजिए, ग्यारह जोड़ देंगे तो आ जाएगा बयालीस, इकतीस में ग्यारह जोड़ेंगे तो बयालीस आ जाएगा। अब देखिए बयालीस में ग्यारह जोड़ेंगे तो तिरपन आएगा, ये बयालीस में ग्यारह जोड़िए, दो एक तीन चार एक पाँच, तिरपन आ रहा है, मतलब यही सीरीज इसमें चल रहा है, इसी तरह से चल रहा है। तिरपन में फिर ग्यारह जोड़ देंगे, तीन और एक चार हो जाएगा, पाँच एक छः हो जाएगा, फिर इसमें जोड़ देंगे चार एक पाँच हो जाएगा और छः और एक सात हो जाएगा, ये पचहत्तर हो गया। फिर इसी तरह क्या करेंगे, पाँच में एक जोड़ दीजिए, यहाँ पर छः हो जाएगा, सात में एक जोड़ देंगे आठ हो जाएगा और ये आठ है, मतलब एट एट सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। ये option number C is the right answer. तो देखिए ये तरीका जो है आप लोग को प्रैक्टिस करते करते दिमाग में धीरे धीरे आने लगेगा कि सोचना कैसे है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
ये नेक्स्ट प्रश्न में देखिए बोल रहा है, यदि एस का अर्थ गुना है, पी का अर्थ घटाना है, आर का अर्थ जोड़ है और क्यूब का अर्थ भाग है, तो इसका मान ज्ञात करिए। सबका देखिए यहाँ पर अर्थ दिया हुआ है, एस का, पी का, आर का, ठीक है, तो सबका अर्थ पहले लिख लेते हैं। देखिए एस का अर्थ क्या है, एस का अर्थ गुना है, ये क्या है, गुना है, गुना का सिंबल देते हैं। पी का अर्थ क्या है, घटाना, पी का क्या हो जाएगा, ये घटाना। फिर बोल रहा है आर का अर्थ जोड़ है, तो आर का अर्थ जो है क्या है, जोड़ है। क्यू का अर्थ भागा है, तो देखिए क्यू का जो अर्थ है वो भागा है। तो इसका बताइए इतना बराबर क्या होगा। तो सबसे पहले लिख लेते हैं ये चौदह छः चार एक, क्यू के जगह देखिए क्या लिखेंगे, क्यू के जगह भागा लिखेंगे, ये भागा। फिर ये वन टू वन पी है, पी का मतलब माइनस है। फिर है वन हंड्रेड, फिर यहाँ पर देखिए कितना है, बावन है, ये फाइव टू आर है, तो यहाँ लिख लेते हैं ये, ये क्या है, नहीं फाइव नहीं है, ये एस है, ठीक है, ये ऐसे एस होता है क्योंकि यहाँ एस का अर्थ दिया हुआ है गुना, तो ये फाइव नहीं हो सकता, यहाँ पर एस का ये हो जाएगा गुना। फिर टू दिया हुआ है तो ये हो जाएगा टू, फिर आर दिया हुआ है, आर का अर्थ है जोड़, फिर वन हंड्रेड है, ये लिख दिए। जिसका मतलब जो था, यहाँ पी था, यहाँ एस था, यहाँ आर था, यहाँ क्यूब था, सबका मान यहाँ पर लिख दिए। ये क्यूब हो गया, पी हो गया, एस हो गया, आर हो गया। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं वही बोडमस के रूल से, तो ये चौदह छः चार एक ही भागा को सबसे पहले सॉल्व करेंगे, गुणन करेंगे तो बताए थे एक बटे में ये एक सौ इक्कीस हो जाएगा उल्टा, और यहाँ पर हो जाएगा one hundred into two plus ये वन हंड्रेड। अब देखिए ये जरूर इससे कटेगा तभी तो यहाँ दिया हुआ है, तो हम लोग को सोचना है किससे कटेगा। तो यहाँ पर भी वन है, यहाँ पर भी वन है, मतलब एक सौ इक्कीस का स्क्वायर ये इतना आएगा। एक सौ इक्कीस का स्क्वायर करेंगे तो हम लोग का कितना आ जाएगा, ये चौदह छः सौ इकतालीस करके देख लेते हैं, एक सौ इक्कीस इंटू एक सौ इक्कीस, ये तो चार, देखिए आ जाता है यहाँ पर, तो एक सौ इक्कीस कर देंगे। अब एक सौ इक्कीस माइनस एक सौ को दो से अब गुना का काम हो जाएगा तो यहाँ दो सौ हो जाएगा प्लस ये वन हंड्रेड। अब देखिए यहाँ पर एक सौ इक्कीस और यहाँ एक सौ कितना हो जाएगा, दो सौ इक्कीस माइनस दो सौ, तो फाइनल कितना बच जाएगा, इक्कीस बच जाएगा। दो सौ इक्कीस में दो सौ चला जाएगा तो इक्कीस बचेगा, मतलब ये ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह के प्रश्नों को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, बस किसका मतलब क्या है यहाँ पर लिख देना है और उसी तरह से बनाते जाना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न।
देखिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रश्न है। निम्नलिखित प्रश्न में दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। हाँ, विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात करिए। इस तरह का प्रश्न को बनाने के लिए सभी लोग इंटरेस्टिंग रहते हैं। देखिए यहाँ पर लुप्त पद ये क्या होगा, तो हम बताए थे, इसका एक वीडियो अलग से बनाया है लुप्त पद के लिए, उसको आप जाके पूरा नियम देख लीजिएगा कैसे कैसे सोचना है बताए थे। जब देखिए बड़ा इधर रहेगा तो ये तरीका से सोचा जाता है, ठीक है। इधर ये बड़ा वाला संख्या है तो ऐसे सोचेंगे। अब देखिए ये पाँच आठ से ही कुछ करके ये बत्तीस लाया होगा, चाहे जो नियम इस दोनों में लगा हो। तो देखिए क्या करते हैं, अगर दोनों को गुना कर दिया जाए तो पाँच गुने आठ कितना हो जाएगा, ये चालीस हो जाएगा। अब चालीस में कुछ घटा दिया जाए, क्या घटाएं जो बत्तीस आ जाएगा, चालीस में यदि यही आठ को घटा देंगे तो देखिए बत्तीस तो आ जा रहा है। अब देखते हैं वही चीज़ यहाँ हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। नौ छक चौवन आ गया, चौवन में यदि यही छः को घटा देंगे तो कितना बचेगा, अड़तालीस बचेगा, मतलब ये भी काम कर रहा है। उसी तरह यहाँ होगा, ये गुना कर देंगे तो नौ सती कितना हो जाएगा, तिरसठ, तिरसठ में नौ घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह में नौ गया यहाँ पर चार, छः में एक चला गया पाँच, मतलब चौवन होगा यहाँ। यहाँ कितना होना चाहिए था, चौवन। Option number C is the right answer. तो देखिए बस सिर्फ लॉजिक पकड़ना है कि कैसे यहाँ पर क्या हो रहा है। जब आप प्रैक्टिस करेंगे, इसको बार बार देखेंगे तो आपका प्रैक्टिस हो जाएगा और आप बना पाएंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, बोल रहा है अक्षरों का कौन सा समूह खाली स्थानों पर क्रमवार करने से दी गई अक्षर श्रृंखला को पूरा करेगा, ठीक है। तो देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे यहाँ खाली स्थान है, यहाँ पर है, यहाँ पर है और एक यहाँ है और एक यहाँ है। इसमें बोल रहा है कि ये चारों में से कौन संख्या यहाँ पर आ जाएगा जो श्रृंखला को पूरा करेगा। देखिए यहाँ पर हम लोग को एक दो तीन चार ऑप्शन दिया हुआ है, चारों में से बताना है कि कौन श्रृंखला को पूरा करेगा। तो देखिए हम लोग यहाँ देख क्या रहे हैं, संख्या में क्या क्या है। तो सी यहाँ पर सी क्यू आर पी है, मतलब ये संख्या जो है देखिए पी आर ए बी साथ में है, मतलब ए बी सी लग रहा है, A B C P Q के फॉर्म में ये बनाया गया है। तो अगर यहाँ पर देखिए ए बी शुरू में ए कहाँ पर है, तब यहाँ बन जाएगा ए बी सी, फिर पी क्यू आर, ये सीरीज में ये चल रहा है। तो सबसे पहले देखना है कि ए किसमें है, यहाँ पर ये तो नहीं, यहाँ पर है। तो यहाँ अगर ये बैठा देंगे तो ए बी सी, फिर पी है, पी क्यू, फिर आ जाएगा यहाँ पर यदि बैठाएंगे पी क्यू और फिर यहाँ पर बैठ जाएगा ये क्यू, मतलब ये नहीं हो रहा है। अगर यहाँ बैठा दें ये दूसरा में बैठा देंगे पी पी क्यू, फिर तीसरा में आ जाएगा आर, फिर ए बी सी, फिर आ जाएगा यहाँ सी, फिर पी क्यू आर, मतलब ये ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो रहा है। देखिए इसको यहाँ उठा के बैठाते हैं, यहाँ पर कितना ए, फिर बैठ जाएगा पी, फिर बैठ जाएगा यहाँ पर आर, फिर बैठ जाएगा यहाँ पर सी, फिर बैठ जाएगा यहाँ पर क्यू, मतलब A B C P Q R A B C P Q R, ये सीरीज इसका चल रहा है। तो option number C right answer होगा और ये सब आंसर नहीं होगा, ठीक है। आइए ये लास्ट प्रश्न है, ये प्रश्न टेन है।
आप लोगों को पता है इसमें दस प्रश्न लेकर आते हैं और दसों प्रश्न को बताते हैं जो विभिन्न चैप्टर से रहता है, ठीक है। यहाँ पर बोल रहा है वह आरेख चुनिए जो नीचे दिए गए वर्गों के बीच के संबंध का सही निरूपण करता है। यहाँ पर देखिए सारा वर्ग दिया हुआ है, ये हम खुद से इसको बनाते हैं इसलिए थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा बन जाता है, लेकिन बस आपको जानकारी से मतलब है, ना कि कौन यहाँ पे वर्ग ऐसे बना के गोला करने से मतलब है, ठीक है। तो समझिए सब क्या है, वर्ग है। तो बोल रहा है विश्व भारत दिल्ली, तो हम लोग जानते हैं ये विश्व है, विश्व के अंदर क्या होता है, भारत है, विश्व के अंदर इसमें भारत है। अब फिर जैसे देखिए पूरा यदि विश्व रहे, ये हो गया पूरा विश्व है, उसके अंदर भारत है, तो ये भी सही है कि उसके अंदर ये भारत रहता है। भारत के अंदर दिल्ली है क्योंकि भारत की राजधानी दिल्ली है, तो यहाँ दिल्ली है। तो देखिए कौन फिगर इसमें मिल रहा है, ये तो नहीं होगा, ये नहीं होगा। देखिए ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, मतलब ये जस्ट फिगर से बता रहा है कि ये जो दिया हुआ है विश्व भारत और दिल्ली, उसका क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है, क्या संबंध हो सकता है उसका, ठीक है। तो ये संबंध सही दर्शा रहा है ऑप्शन सी। ये तो ये तो तीनों थोड़ा थोड़ा तीनों है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये थोड़ा थोड़ा तीनों होगा, हाँ तो ऐसा नहीं है कि उसके पूरा अंदर है भारत, उसके पूरा अंदर भारत के अंदर क्या है, दिल्ली है। तो ये मेरा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सी। तो आई होप कि आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत कम समय में बेहतर करने का एकमात्र जरिया Green Line Solution पर है मिसलेनियस प्रॉब्लम्स। फिर मिलते हैं इसका नेक्स्ट वीडियो लेकर थ्री। तब तक के लिए इसे पढ़ते रहिए और जो अपना आप सेट लिए हैं वो उसको बनाते रहिए।